हाल में आप दिल्ली से छपने वाले तमाम अखबारों के पेज 1 पर आपका जिक्र आया। वो जिक्र आया जब ये निर्देश आया कि जो माननीय हैं उनके खिलाफ मुकदमे सरकार की संस्तुति से ऐसे ही वापस न ले लिए जाएं, हाई कोर्ट का उसमें दखल रहे। तो मैं इस पर आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहता हूं, क्योंकि 2013 में जब यहाँ पर मुजफ्फरनगर में दंगे हुए थे उसके बाद तमाम मुकदमे लदे थे, आप गिरफ्तार भी हुए थे, उसके बाद ज़मानत पर बाहर हुए। तो अब हाई कोर्ट में है मामला कि वो रिव्यू करेगा, तो आपका क्या सोचना है इस पर?
नहीं, सबसे पहले तो मैं चूंकि माननीय न्यायालय का हम सब लोग सम्मान करते हैं और न्यायालय के प्रति हम सबकी आस्था है, तो न्यायालय का जो भी फैसला है वो हम सब उसका स्वागत करते हैं। लेकिन जहाँ तक मुजफ्फरनगर की बात है तो मुजफ्फरनगर में 2013 में जिस तरह से राजनीतिक आधार पर और निर्दोष लोगों का उत्पीड़न हुआ था, निर्दोष लोगों के खिलाफ मुकदमे कायम हुए थे, और तो और गांव की गांव की वोटर लिस्ट रख कर के पूरे पूरे गांव को मुलजिम बनाया गया था सरकार में बैठे लोगों के दबाव के आधार पर। और बहुत से लोग तो ऐसे थे कि उनके खिलाफ एफआईआर हुई है लेकिन वो दुनिया में है ही नहीं। सदन में बहस होती थी तो मैं कई बार इस विषय को बहुत मजबूती के साथ सदन में उठाता था। जो लोग दुनिया में नहीं है उनका नाम भी एफआईआर में शामिल था। तो इससे बड़ा उदाहरण कोई हो नहीं सकता कि बिना किसी जांच के, बिना किसी परख के, केवल राजनीतिक आधार पर लोगों के खिलाफ झूठे मुकदमे कायम किए गए थे। और हम सब जानते हैं कि दंगा कराने में जिनकी मुख्य भूमिका थी वो लोग सरकार में बैठे हुए थे, सरकार में बैठे लोगों की मुख्य भूमिका थी।
किसकी मुख्य भूमिका थी? जी,
और सबसे बड़ी बात यह है कि जो दंगे के आरोपी थे, उन दंगे के आरोपियों को जिन्होंने दंगे की सारी रचना रची थी, उन तमाम लोगों को सरकारी विमान में बैठा करके लखनऊ बुलाया जाता था। बाकी निर्दोष लोगों का
थोड़ा मंत्री जी खुल के बात करेंगे तो दर्शक भी, किन लोगों को विमान में बिठा के बुलाया जाता था, नाम लेके आप तो अब सरकार में हैं, आपको किस बात का भय?
नहीं, मैं जो भी बोलता हूँ स्पष्ट ही बोलता हूँ।
जी,
इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जिन लोगों ने दंगे की रचना रची थी, ऐसे हमारे कई सारे लोग थे जिनको विशेष विमान से, सरकारी विमान से लखनऊ बुलाया गया और सीधे उस समय के तत्कालिक मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी के आवास पर उन सब लोगों के फोटो अखबार के माध्यम से हम सब लोगों ने देखे। जो दंगे के आरोपी थे, जिन्होंने सहारनपुर में बड़ा दंगा कराया, ऐसे तमाम लोगों के फोटो उस समय तत्कालीन मुख्यमंत्री जी के साथ छपे थे। तो बड़ा स्पष्ट था। सदन में भी बड़ी बड़ी चर्चा हुई, चैनलों को भी बाधित करने की कोशिश की गई। चैनलों ने जब स्ट्रिंग दिखाना शुरू किया तो बहुत सारे चैनलों पर दबाव बनाया गया, सच्चाई ना उजागर हो जाए, उनके चेहरे स्पष्ट ना हो जाएं, इसलिए कहीं ना कहीं मीडिया पर भी दबाव बनाने का काम किया गया। सरकार में बैठे मंत्री सीधे फोन करते थे। शुरुआत थी कि एक बहन के साथ छेड़छाड़ होती है, भाई छेड़छाड़ का विरोध करता है, लोग भाई की हत्या कर देते हैं।
ये मांग होती है कि जो हत्यारे हैं उनकी गिरफ्तारी हो, पुलिस चाहती है गिरफ्तारी हो, लेकिन सरकार में बैठे लोगों के द्वारा टेलीफोन होता है कि इनको तुरंत छोड़ दिया जाए। मौके पर पकड़े हुए लोगों को सरकार में बैठे मंत्री के इशारे पर छोड़ा जाता है। कुल मिलाकर के पूरी तरह समाजवादी पार्टी सरकार ने जिस तरह से 300 से ज़्यादा दंगे उत्तर प्रदेश में उस कार्यकाल में हुए, सबको स्पष्ट है कि उनकी मंशा क्या थी। उनके पास विकास नहीं था, उनके पास था तो केवल दंगा था। उसी में हम लोगों के ऊपर भी मुकदमे हुए। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूं कि मेरे ऊपर रासुका लगाई। रासुका मानो राष्ट्र सुरक्षा कानून, जो उन लोगों पर लगती है जिनसे देश की सुरक्षा को खतरा हो, रासुका लगाई। जब हम माननीय न्यायालय में पहुंचे, हाई कोर्ट गए, तो हाई कोर्ट ने स्पष्ट रूप से कहा कि क्या आधार है रासुका लगाने का, और माननीय हाई कोर्ट के द्वारा ही हमारी रासुका को हटाया गया। तो मैं तो समझता हूं, मैं चुना हुआ जनप्रतिनिधि हूं, यदि मुझे 70 दिन जेल में रहना पड़ा रासुका के कारण, और माननीय हाईकोर्ट ने कहा कि रासुका का कोई आधार नहीं है, रासुका नहीं बनती, रासुका का कोई कारण नहीं बनता, तो उस समय तो मुख्यमंत्री जी को, उस समय के मुख्यमंत्री जी को माफ़ी मांगनी चाहिए थी जनता से, जिन जनताओं ने मुझे चुन के भेजा है, जो मेरे मतदाता हैं, जिनका काम प्रभावित हुआ, जिन लोगों का काम प्रभावित हुआ, ऐसे लोगों से भी माफ़ी मांगनी चाहिए थी कि हमसे गलती हुई है और हमने गलत तरीके से लोगों के ऊपर मुकदमे कायम किए हैं। गांव के गांव किसानों के ऊपर, मजदूरों के ऊपर, गांव के गांव वोटर लिस्ट सामने रख करके जिस तरह से मुकदमे कायम किए, मैं कह सकता हूं कि जितना उत्पीड़न वो कर सकते थे, जिन लोगों ने दंगाइयों का विरोध किया, जो दंगाइयों को रोकना चाहते थे, जो सद्भाव चाहते थे, उन तमाम लोगों के खिलाफ फर्जी मुकदमे कायम करने का काम उस सरकार ने किया था।